नमस्कार, स्वागत है आप सभी का ePostal Network पर, डाक विभाग का सबसे विश्वसनीय चैनल और सबसे बड़ा पोस्टल कोचिंग प्लेटफॉर्म। आज आपको मल्टीटास्किंग स्टाफ जो डिपार्टमेंट ऑफ पोस्ट पे काम करते हैं उनकी सैलरी स्लिप कुछ दिखाएंगे, टोटल चार पांच लोगों की, जो हमारे प्लेटफॉर्म में ही जो जीडीएस पढ़े थे या एमटीएस में प्रमोशन हो गया था, उन सभी की सैलरी स्लिप आपको शो करने जा रहे हैं। और ख़ासकर ये नए जीडीएस के लिए है, ठीक है, न्यू जीडीएस के लिए है। जो अगर आप अब अभी निराश हो गए हैं कि भाई क्यों ज्वाइन कर लिया हमने, हमारे इतने अच्छे परसेंटेज आए थे, आ, अब क्या करें, इतना टॉर्चर हो रहा है वगैरह वगैरह, तो आप सभी के मोटिवेशन के लिए है कि कुछ साल आप लोग जीडीएस में बने रहिए, हमारा प्लेटफॉर्म ज्वाइन कीजिए, इसके बाद आपका फर्स्ट अटैम्प्ट में ही प्रमोशन हो जाएगा, यकीन रखिए। और थोड़ी सी मेहनत करेंगे तो आप लोगों को अब जो हम सैलरी दिखाने वाले वो आपको सैलरी मिलेगी। मेन बात सैलरी है ही नहीं, ठीक है, सैलरी तो हम बोल ही नहीं रहे कि सैलरी के लिए आप लोग प्रमोशन लीजिए या तीन साल जीडीएस में काम कीजिए। मेन बात है, जो इम्पोर्टेंट बात है वो है प्रमोशन। प्रमोशन लेने के बाद जब आप लोग परमानेंटली रेगुलर एम्प्लॉय बन जाएंगे, ये सबसे बड़ा बदलाव आपके लाइफ में आएगा। एक आप सिविल सर्वेंट यानी गवर्नमेंट एम्प्लॉय बन जाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ के लिए आपको बने रहना है अगर आप आ गए हैं डिपार्टमेंट में, ठीक है। अगर नहीं आए हैं डिपार्टमेंट में, आपके पास दूसरे ऑप्शन है, आप लोग एसएससी का एग्ज़ाम दीजिए, यूपीएससी का एग्ज़ाम दीजिए, बाकी एग्ज़ाम्स दीजिए। लेकिन अगर आपको कोई ऑप्शन नहीं मिल रहा है, आपने जीडीएस ज्वाइन कर लिया है और आप लोगों को लगा कि ये परमानेंट या रेगुलर पोस्ट है, इसके बाद गलत फहमी से ज्वाइन कर लिया, तो भी आपको निराश नहीं होना है दोस्तों। हम यही चीज़ आप लोग को बार बार कहते हैं। क्या हो गया अगर आपने छोटे पोस्ट से स्टार्ट किया, कोई दिक्कत नहीं है। छोटे से छोटे स्टेज से अगर आपने शुरू किया है तो डिपार्टमेंट आपको अपॉर्चुनिटी दे रही है कि आप लोग आइए। डीओपी का हर साल हम एग्ज़ाम लेते हैं, हर साल आपको डिपार्टमेंटल एग्ज़ाम देने को मिलेगा, ये दीजिए और प्रमोशन लीजिए। जो आप पोस्ट डिज़र्व करते हैं वो आप लोगों को मिल जाएगा, बस थोड़ा सा स्ट्रगल करना पड़ेगा डिपार्टमेंट में। और ये चीज़ हर चीज़ हर इंसान को करनी ही चाहिए, तभी आपको वैल्यू पता होगी कि आप जब नए पोस्ट पे पीए बन जाएंगे, इंस्पेक्टर बन जाएंगे, तो आपको एट एटलीस्ट पता होगा कि जीडीएस में आपने कैसे गुजारा। और आपके जो आप नए जीडीएस आ रहे होंगे, आप इंस्पेक्टर बन गए, तो आपको पता होगा कि उन लोगों की लाइफ कैसी है, उनके साथ कैसे डील करना है, कितना टारगेट देना है और किस तरह से उनको प्रॉपर तरीके से संभाल के डिपार्टमेंट में रखना है, ये आप लोगों को पता होगा क्योंकि आप लोग उस स्टेज से गुजर के आए होंगे, ठीक है। तो सैलरी स्लिप के बारे में आप लोगों को अभी एक एक करके बताएंगे। काफ़ी लोगों के सैलरी स्लिप है हमारे पास, हम तीन चार ही बता, बता, दिखा रहे हैं आप लोगों को, वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और ये सब वही है जो हमारे प्लेटफॉर्म से पढ़ के प्रमोशन ले चुके हैं, अब नई नई तैयारी कर रहे हैं, उन्हीं से हमने सैलरी, सारे सैलरी स्लिप ली है, ठीक है। स्टार्ट करें, चलिए आइए।
देखिए ये है पहला सैलरी स्लिप, ठीक है। और ये जो फर्स्ट सैलरी स्लिप है विकास यादव जी का है, जो हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़े हुए हैं। अगर आप लोग नहीं जुड़े हैं तो जल्दी से जुड़ जाइएगा, लिंक जो है हमने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, ठीक है। एक बार नंबर भी नोट डाउन कर लीजिए हमारा, ताकि आप लोग को कभी भी प्लेटफॉर्म में जुड़ना हो तो सेव करके रख लीजिए, जब भी कोर्स करना है आप लोग हमसे कांटेक्ट कीजिए, ठीक है। Eight six three eight five eight seven six nine eight ये हमारे प्लेटफॉर्म का WhatsApp नंबर है, इसमें आप लोग कांटेक्ट करेंगे तो आपको हम डेमो डिटेल सब कुछ शेयर कर देंगे, ठीक है। चलिए विकास यादव जी का हम सैलरी स्लिप देखते हैं। यहाँ पे आइए नीचे, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले बेसिक पे जो है इनको मिल रहा है अठारह हज़ार पाँच सौ, ठीक है। अठारह हज़ार पाँच सौ क्यों मिल रहा है? क्योंकि एक इंक्रीमेंट इनको मिला हुआ है, ठीक है। डियरनेस अलाउंस जो आपको पता है फिफ्टी परसेंट चल रहा है, जो कि बहुत ज़्यादा होता है दोस्तों, यानी हाफ तो आप लोगों को डीए ही मिल जाता है अपने बेसिक का, ठीक है। तो वो इनको नाइन थाउजेंड टू हंड्रेड फिफ्टी मिल रहा है। Dearness allowance on transport allowance इनको मिल रहा है four fifty rupees. House rent allowance three thousand six hundred मिल रहा है। आप लोगों को पता ही होगा हाउस रेंट अलाउंस जो होता है अलग अलग सिटीज़ के अकॉर्डिंग होता है, एक्स वाई जेड। और अगर आप लोग क्वार्टर ले लेते हैं, पोस्टल क्वार्टर ले लेते हैं तो आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो ये है three thousand six hundred, transport allowance नौ सौ रुपये, तो थर्टी टू थाउजेंड इनकी सैलरी बन रही है दोस्तों, ठीक है। तो इनकी जो सैलरी है thirty two thousand seven hundred. अब अगर हम डिडक्शन में आ जाए तो आपको पता है अब पेंशन सरकार देती नहीं है तो नेशनल पेंशन स्कीम लेना पड़ता है, तो two thousand seven hundred seventy five बन रहा है। और इन लोग का जो सेंट्रल गवर्नमेंट का ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम है उसके तीस रुपये काटे जा रहे हैं। फिर सेंट्रल गवर्नमेंट का जो हेल्थ स्कीम है उससे दो सौ पचास रुपये कट रहा है। तो बहुत इंपॉर्टेंट होता है सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम लेना, क्योंकि आप लोगों के परिवार को या आपको कुछ हो जाए तो हॉस्पिटल में बहुत हेल्प मिल जाती है। तो तीन हज़ार के करीब कट भी रहा है। तो इनकी जो सैलरी बन रही है twenty nine thousand four hundred forty five rupees in hand मिल बन रही है, ठीक है। घर ले जाएंगे टेक होम पे, ठीक है। तो ये विकास यादव जी का हमने देखा। अब नेक्स्ट देखते हैं हम, तो यहाँ पे है कनुसोत राजेश जी का, ठीक है। तो इनका हम लोग देख लेते हैं, एच आर ओ में काम कर रहे हैं ये। तो इनकी जो सैलरी है सबसे पहले बेसिक पे अठारह हज़ार है, जो जो नया प्रमोशन लेगा अठारह हज़ार ही मिलेगा। सीधा फिफ्टी परसेंट डी ए यानी नौ हज़ार रुपये मिलता है। D A on transport allowance four fifty rupees, house rent allowance three thousand six hundred और transport allowance nine hundred, nine hundred thirty one thousand nine hundred fifty यानी थर्टी टू थाउजेंड इनको मिलता है। कट कटा के तीन हज़ार कट भी जाता है, तो उनका अट्ठाईस हज़ार सात सौ यानी मान के चलिए ट्वेंटी नाइन थाउजेंड इन हैंड इनको भी आ रहा है। चलिए नेक्स्ट है अभय सिंह गौर जी का, इनके बेसिक पे एटीन थाउजेंड रुपीज़ है, ठीक है। D N S allowance nine thousand rupees, D A on T P A four fifty rupees, house rent allowance thirty six hundred, transport allowance nine hundred, तो इनका भी थर्टी टू थाउजेंड बन रहा है। और इनका एन पी एस का टू थाउजेंड सेवन हंड्रेड कट रहा है, national pension scheme. P L I की प्रीमियम भी कट रही है सोलह सौ रुपये, ठीक है। ग्रुप इंश्योरेंस स्कीम का तीस रुपये और सेंट्रल गवर्नमेंट हेल्थ स्कीम का टू फिफ्टी रुपीज़, यानी इनके साढ़े चार हज़ार रुपये कट रहे, थोड़े ज़्यादा कट रहे हैं। तो इनका जो हो गया है सत्ताईस हज़ार चार सौ रुपये के आसपास इनको टेक होम पे मिल रहा है।
चलिए नेक्स्ट जो सैलरी स्लिप है मई महीने की वो है मुकेश जी की। तो मुकेश जी का जो सैलरी है यहाँ पे आप देख सकते हैं एटीन थाउजेंड बेसिक पे, dearness allowance nine thousand four fifty D M T P, house rent allowance अठारह सौ रुपये, ट्रांसपोर्ट अलाउंस नौ सौ रुपये, ठीक है। और जो इनका टोटल अब बन रहा है तीस हज़ार बन रहा है, दो हज़ार सात सौ कट रहे हैं तो इनका भी सत्ताईस हज़ार बन रहा है, ठीक है। तो ये हो गया। और ये लास्ट सैलरी स्लिप अभी हम शो कर रहे हैं, तो इसका भी सेम ही है, बहुत ज़्यादा डिफरेंट नहीं है। हम आपको एक आइडिया देना चाहते हैं कि आप लोग जब प्रमोशन ले लेंगे या जीडीएस से एमटीएस बन जाएंगे तो क्या सैलरी मिलेगी। तो इनका भी सेम है, thirty one thousand nine hundred fifty बन रहा है, तीन हज़ार कट रहे हैं तो अट्ठाईस हज़ार। तो आप लोगों का जो रेंज रहने वाला है वो सत्ताईस हज़ार से तीस हज़ार के रेंज में रहेगा। तो ये सैलरी आप जैसे ही प्रमोशन लेंगे फर्स्ट सैलरी आपको इतनी आ जाएगी, ठीक है। तो आप लोगों को खुश होना चाहिए कि डिपार्टमेंट इस तरह का मौका दे रही है कि एक एक्स्ट्रा डिपार्टमेंटल एम्प्लॉय सीधे सीधे रेगुलर एम्प्लॉय बन सकता है। तो इस चीज़ का जो है मौका बिल्कुल नहीं गंवाना है, दिल छोटा नहीं करना है। अगर आपका जीडीएस में भर्ती हो गया है, शोषण किया जा रहा है, टारगेट के नाम पे परेशान किया जा रहा है, थोड़ा सा सह लीजिए, फिर हमारे प्लेटफॉर्म से जुड़ जाइए, हम लोग आपको मदद करेंगे सारे चीज़ें स्टडी मटेरियल देके, और आप लोगों को हम लोग प्रमोशन में पूरी तरह से सहायता करेंगे। तो आपको बता दें, जैसे ही अगर आप हमारे प्लेटफॉर्म में जुड़ते हैं तो आप लोगों को अलग-अलग फैसिलिटीज़ हम प्रोवाइड कराते हैं, ठीक है। जैसे कि आप लोगों को, अ, वीडियो लेक्चर्स मिलेंगे इसमें, ठीक है, वीडियो लेक्चर्स मिलते हैं, शॉर्ट नोट्स मिलता है, रिवीजन कराया जाता है, एमसीक्यू टेस्ट होते हैं, ग्रुप डिस्कशन कर सकते हैं, लेटेस्ट अपडेट आप लोगों को मिल जाता है, चाहे डिपार्टमेंटल मैथ्स, जीके, रीजनिंग, सारे सब्जेक्ट्स आप लोगों को पढ़ाए जाते हैं। तो आप लोगों को पीछे नहीं रहना है। अगर आपको लगता है सिलेबस आसान है और आप क्रैक कर लेंगे तो थोड़ी दिक्कत इसलिए आ जाएगी क्योंकि वैकेंसी बहुत ज़्यादा कम होती है और बहुत ज़्यादा लोग बैठ जाते हैं। आपको पता है जीडीएस काफ़ी ज़्यादा मात्रा में है, तो वहाँ पे कंपटीशन हो जाता है। तो उस चीज़ के लिए हम आपकी मदद करेंगे, आप लोग जुड़ सकते हैं हमारे साथ। हमने WhatsApp नंबर आप लोगों को दे भी दिया है और नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक भी दे दिया है, ठीक है। तो ये पोस्टल कोचिंग से भी ज़रूर जुड़िए। नेक्स्ट आपको कौन सा, अ, कौन से एम्प्लॉय का सैलरी स्लिप चाहिए हमें बता दीजिएगा, हम आप लोगों के लिए प्रोवाइड करा देंगे। क्या आपको सॉर्टिंग असिस्टेंट की चाहिए, पीए की चाहिए, पोस्टमैन मेल गार्ड कौन सी चाहिए, नीचे कमेंट डाउन करके बता दीजिए, हम आप लोगों के लिए प्रोवाइड कराएंगे, ठीक है। बाकी सारी अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।